Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम पाँच सौ है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना से मौत जारी, स्वस्थ होने वालों की संख्या बढ़ी। Jharkhand में चौबीस सौ उनचास नए केस मिले हैं, जो Ranchi से सात सौ संतावन, पूर्वी सिंहभूम चार सौ चौहत्तर, बोकारो तिरपन, हजारीबाग बीस, धनबाद एक सौ चौबीस, रामगढ़ नवासी, पश्चिमी सिंहभूम इकतीस, कोडरमा से बीस, पलामू बावन, देवघर अड़तालीस, गुमला सैंतालीस, गिरिडीह नौ, खूंटी तिरपन, सिमडेगा एक सौ इकतीस, लातेहार नौ, सरायकेला खरसावां तेईस, गढ़वा चौवालीस, लोहरदगा उनचालीस, चतरा पैंसठ, गोड्डा पैंतालीस, dumka दो सौ ग्यारह, जामताड़ा दस, साहिबगंज इक्यानवे और पाकुड़ से चार मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में दस मरीज की मौत हुई है। वहीं स्वस्थ होने वालों की संख्या बयालीस सौ तिरासी है। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या पच्चीस हजार पाँच सौ इक्यासी है। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार हाड़ कांपती ठंड से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बता दें जम्मू से भी ज़्यादा ठंड Jharkhand में पड़ रही है। गुरुवार को जम्मू का न्यूनतम तापमान आठ पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि गढ़वा का न्यूनतम तापमान पाँच पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं मेदिनीनगर का छः पॉइंट चार और Ranchi का सात पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस रहा। यानी जम्मू से ज़्यादा ठंड Jharkhand के कई जिलों में पड़ रही है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण Jharkhand का मौसम एक बार फिर बाईस जनवरी से बदल सकता है। बता दें Jharkhand के कई हिस्सों में तेईस व चौबीस जनवरी को बारिश के साथ ओलावृष्टि की संभावना है। वहीं पच्चीस व छब्बीस जनवरी को कुहासा छाया रह सकता है, शीतलहर भी चल सकती है। मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर जैक बोर्ड की बैठक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक एक सप्ताह के अंदर मैट्रिक व इंटर की परीक्षा को लेकर बड़ी घोषणा कर सकता है। बता दें इसे लेकर शुक्रवार को अध्यक्ष की मौजूदगी में सभी पदाधिकारियों व कर्मियों की हाई लेवल बैठक हुई। कयास लगाए जा रहे हैं कि एक सप्ताह के अंदर सब कुछ तय हो जाएगा। बता दें कि अब तक मैट्रिक व इंटर की परीक्षा की तिथि की घोषणा आधिकारिक तौर पर नहीं हुई है, जिस कारण सूबे के करीब साढ़े सात लाख बच्चों का भविष्य अधर में लटका है। Jharkhand में पेट्रोल सब्सिडी के लिए चौबीस घंटे में सोलह हजार आवेदन मिले। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant सोरेन द्वारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना अथवा Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना से आच्छादित गरीब लोगों को उनके दो पहिया वाहन के लिए पेट्रोल सब्सिडी योजना के तहत लाभ देने के लिए C M support app launch करने के साथ ही राशन कार्ड धारियों की सकारात्मक प्रक्रिया सामने आने लगी है। बता दें चौबीस घंटे के अंदर सोलह हजार आवेदन आ चुके हैं। वहीं छब्बीस जनवरी से पेट्रोल सब्सिडी का लाभ लाभुकों को मिलने लगेगा। आपको बता दें कि Jharkhand के सीएम hemant सोरेन उप राजधानी dumka से पेट्रोल सब्सिडी योजना का शुभारंभ करेंगे। इस दौरान लाभुकों को इस योजना का लाभ देने की शुरुआत करेंगे।
नक्सली बंदी के दौरान Jharkhand में माओवादी पुलिस पर कर सकते हैं हमला। भाकपा माओवादी की ओर से सत्ताईस जनवरी को आहूत बिहार Jharkhand बंद के मद्देनजर पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एस पी को अलर्ट किया है। बता दें, खुफिया विभाग ने मुख्यालय को सूचना दी है कि बंद के दौरान नक्सली Jharkhand में अपने प्रभाव वाले क्षेत्र के इलाके में पुलिस की टीम पर हमला कर सकते हैं। नक्सली इस दौरान पुलिस पिकेट, कैंप, पोस्ट या पेट्रोलिंग पार्टी के अलावा एस्कॉर्ट वाहन को निशाना बना सकते हैं। बता दें, पुलिस मुख्यालय को सूचना मिली है कि रेलवे ट्रैक या सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। एक सौ एक करोड़ के मिड डे मील घोटाला के आरोपी ने खरीदी तिरपन गाड़ियां। मिड डे मील फंड के एक सौ एक करोड़ रुपए गबन मामले में प्रवर्तन निदेशालय ई डी ने आरोपी बिल्डर भानु कंस्ट्रक्शन के संजय कुमार तिवारी व उसके पार्टनर सुरेश कुमार के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है। बता दें, संजय तिवारी फिलहाल जेल में है। उसे एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को ई डी ने गिरफ्तार किया था। अभियुक्तों पर बैंक अधिकारियों के साथ साजिश रचकर मिड डे मील का एक सौ एक करोड़ रुपए अपनी कंपनी के खाते में ट्रांसफर कराने और मनी लॉन्ड्रिंग के सहारे संपत्ति खरीदने और कर्ज चुकाने में इस्तेमाल करने का आरोप लगाया गया है। Jharkhand सरकार छात्रों को टैब के साथ दो जी बी डेटा मुफ्त देगी। कल्याण विभाग के एक सौ छत्तीस आवासीय विद्यालयों के इक्कीस हजार विद्यार्थियों को राज्य सरकार टैब के साथ एक साल तक रोज दो जी बी फ्री डेटा उपलब्ध कराएगी। बता दें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग के इन छात्रों के लिए टैब के साथ ही रिचार्ज और सिम कार्ड की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। टैब में सभी महत्वपूर्ण और आवश्यक शिक्षण सामग्री पहले से ही रहेंगी। बता दें, कल्याण विभाग के आवासीय विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी छात्र छात्राओं को मुफ्त में टैब दिया जाएगा। टैब, सिम कार्ड व बारह महीने का डेटा रिचार्ज पर राज्य सरकार लगभग छब्बीस पॉइंट दो पाँच करोड़ रुपए खर्च करेगी। दुष्कर्म के आरोपित सेना के जवान ने जमानत नहीं मिलने पर की खुदकुशी। खूंटी के कारा थाना क्षेत्र के चलडाडू गांव निवासी सेना के जवान पच्चीस वर्षीय सुरजन मिंज ने बुधवार की रात पेड़ में फंदा डालकर आत्महत्या कर ली। बता दें, सुरजन मिंज सत्तालीस आर आर जम्मू कश्मीर में पदस्थापित था। जानकारी के अनुसार कारा प्रखंड की एक लड़की ने सेना के जवान के खिलाफ न्यायालय में शादी का झांसा देकर शारीरिक संबंध बनाने और अब नौकरी मिलने के बाद शादी से इनकार करने का मामला दर्ज कराया था। प्रोफाइल अपडेट नहीं हुआ तो शिक्षकों पर कार्रवाई होगी। प्रारंभिक विद्यालयों के शिक्षकों को अपनी प्रोफाइल ई विद्यावाहिनी ऐप के माध्यम से अपलोड करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, Ranchi जिले के छह प्रखंडों को छोड़कर अन्य प्रखंडों के शिक्षकों का प्रोफाइल अपडेट नहीं हुआ है, जिसके लिए उन्हें समय दिया गया है। यदि इसके बाद भी शिक्षकों की प्रोफाइल अपडेट नहीं हुई तो उन पर कार्रवाई की जा सकती है। बता दें, Ranchi जिला शिक्षा अधीक्षक कमला सिंह ने कहा कि कई बार शिक्षकों को प्रोफाइल अपडेट करने संबंधी निर्देश दिए गए, लेकिन इसकी रफ्तार धीमी है।
उन्होंने कहा कि ई विद्यावाहिनी ऐप के माध्यम से जो जानकारी शिक्षक उपलब्ध करा रहे हैं उसका वेरिफिकेशन जिला स्तर पर किया जाना है, जो प्रभावित हो रहा है। डी एस ई ने सभी बी ई ओ को पत्र लिखकर तय समय तक प्रोफाइल अपडेट कराने का निर्देश दिया है। पुलिस कर्मियों को देना होगा आयकर विवरण, नहीं तो रुकेगा वेतन। राज्य पुलिस में चतुर्थ वर्गीय से लेकर इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारियों को वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस का आयकर विवरण और बचत का विवरण देना होगा। ऐसा नहीं करने वाले पुलिसकर्मियों के वेतन पर रोक लग सकती है। बता दें, राज्य पुलिस के कर्मियों को आदेश दिया गया है कि सभी बचत की गई राशि के प्रमाण पत्र का विवरण लेखा शाखा में जमा करें। पुलिसकर्मियों को एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से एक फरवरी दो हज़ार बाईस तक के बचत की जानकारी देनी होगी। बता दें, पुलिस विभाग के आदेश के मुताबिक दस फरवरी तक आयकर विवरण देने वाले पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों को ही फरवरी माह का वेतन समय पर मिल पाएगा। गिरिडीह में सरिया फैक्ट्री के टंकी फटने से तीन मजदूर जख्मी। Jharkhand के गिरिडीह में बड़ा हादसा हुआ है। बता दें, जिले के अतिवीर फैक्ट्री जहां पर लोहा पिघलाकर छड़ बनाए जाते हैं, शाम को फैक्ट्री का गर्म तेल टंकी ब्लास्ट हो गया। बता दें, इस हादसे की वजह से वहां काम कर रहे तीन मजदूर बुरी तरह झुलस गए। इन सभी झुलसे हुए मजदूरों को घायल अवस्था में इलाज के लिए नवजीवन अस्पताल लाया गया। बताया जाता है कि तीनों मजदूर के शरीर का आधा से अधिक हिस्सा जल गया है। हालांकि सभी का इलाज चल रहा है और सभी की स्थिति खतरे से बाहर बताई जा रही है। जे एस एस सी बेरोजगार इंजीनियरों के लिए निकालेगा भर्ती। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का संशोधित कार्यक्रम जारी किया गया है। बता दें, अब सात फरवरी से आयोग द्वारा ऑनलाइन आवेदन जमा लिया जाएगा। पूर्व में इसे तेईस जनवरी से ऑनलाइन आवेदन जमा होना था, जिसे अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया था। गणतंत्र दिवस पर मौसम रहेगा साफ। गणतंत्र दिवस के दिन छब्बीस जनवरी को मौसम साफ रहने का अनुमान है, लेकिन सुबह में कुहासा रहेगा। बता दें, समारोह कोविड प्रोटोकॉल के दायरे में मनाया जाएगा। मोराबादी में होने वाले मुख्य समारोह को लेकर मैदान में आगंतुकों के लिए गैलरी, अतिथियों के लिए स्टेज व साउंड बॉक्स के लिए टावर आदि का निर्माण किया जा रहा है। बैरिकेडिंग भी शुरू कर दी गई है। सहायक अध्यापक बनने पर पारा शिक्षकों में खुशी। पारा शिक्षकों को सहायक अध्यापक बनाए जाने से जिले के पारा शिक्षकों में खुशी की लहर है। बता दें, सिमडेगा जिला पारा शिक्षक संघ के अध्यक्ष एहतेशामुद हक ने कहा कि वर्षों के संघर्ष के बदौलत हमें एक नई पहचान मिली है। इसके लिए मैं सरकार के साथ ही सभी मंत्री और विधायकों का धन्यवाद करता हूं, जिन्होंने हमारी भावनाओं को समझा और हमें एक नई पहचान दी। बता दें, महासचिव फिरनाथ बड़ाइक ने कहा कि हमारा विगत लगभग अठारह वर्षों का वनवास अब खत्म हुआ। सभी पारा शिक्षक अब सहायक अध्यापक के रूप में जाने जाएंगे।
Jharkhand के पंचायतों में जल्द खुलेंगे औषधि केंद्र। जिलों की अधिकतर पंचायतों में जन औषधि केंद्र नहीं खुल पाया है। बता दें जिसके कारण पंचायत के लोगों को आसानी से दवा उपलब्ध नहीं हो पा रही है। Jharkhand सरकार ने गरीब व असहाय लोगों को आसानी से व सस्ते दर में दवा उपलब्ध कराने के लिए जन औषधि केंद्र खोलने का निर्णय लिया है। बता दें जिलों की एक सौ चौवन पंचायतों में से मात्र सड़सठ पंचायत में ही केंद्र खोलने के लिए अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। हंटरगंज, इटखोरी, पत्थलगड्डा, प्रतापपुर आदि पंचायतों सहित सतासी पंचायतों के लिए आवेदन नहीं किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.